नागपुर की गिटी खदान पुलिस थाना अंतरगर दावा परिसर में एक चार साल की बच्ची की साप काटने से मौत हो गई रात में सोते समय जहरीले साप ने बच्ची को काट लिया बच्ची की इलाज की दोरान अस्पताल में मौत हो गई इस खटना के बाद बच्ची का परिवास सदमे में है पुलिस ने सूचना मिलने के बाद अकास्मिक मौत का मामला दर्च किया है और आगी की ज्वाच कर रही है गिटी कनान पुलिस थाने के दाभा परेशा में देर रात यह गटना हुई थी मौत करीब एक बच्ची की उंगली में मनिया प्रजाती के जहरीले सामप ने काट लिया था इसका पता चलते ही परिजन उसे मेडिकल अस्पताल में इलाज के लिए ले गए जहां इलाज की दोरान ही उसकी मौत हो गई सिधातनी अपने माता पिता की एक लौती बेटी थी इस खटना के बाद पूरा परिवास सदमे में है पुलस ने कास्मिक मौत का मामला दर्ज किया है और आगे की जाच कर रही है कैमरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ अभिशिक पांसी बीसे न्यूस नाख पूरू